दोस्तों, आज हम बात करेंगे अपनी धान की फ़सल के बारे में। धान की फ़सल आप देख ही रहे हैं कि हमारे जो धान की फ़सल है वो अब बाली निकल के, निकलने का समय आ गया है और कुछ परसेंट बाली निकलनी भी स्टार्ट हो गई है। तो आप देखते ही होंगे कि जो हमारी धान की फ़सल है और जब बाली निकल के आती है तो कुछ बालियाँ सफ़ेद दिखाई देती हैं, यानी मतलब दाना हमारा काला पड़ा हुआ दिखाई देगा, काला पड़ जाता है या फिर आपने देखा होगा जो हल्दी टाइप का मतलब पीली पीली बाली बाली पड़ जाती हैं और कुछ बालियाँ बिल्कुल खाली भी दिखाई देती हैं, बिल्कुल सफ़ेद दिखाई देती हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपने मान लीजिए स्टार्टिंग से आप फसल को आप अच्छी ग्रोथ कराई, आपने प्लांटेशन करने के बाद आपने जो ग्रोथ करी बहुत अच्छी प्लांट ने की, बट लास्ट में आके अगर पौधे में आपने देखा ही है कि जो हमारी बाली सफ़ेद निकलती है वहाँ पे बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है। जब बाली निकलना स्टार्ट होती है तो उस समय हमें स्प्रे की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो दोस्तों, उस समय स्प्रे ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि पौधे में अगर आप उस समय अगर आप स्प्रे बाली निकलते समय अगर स्प्रे नहीं करेंगे तो वहाँ पे क्या होगा, थोड़ा सा आपको नुकसान हो जाएगा। तो दोस्तों, इसलिए मैं आपको बताने जा रहा हूँ आज इस वीडियो के अंदर जो कि एक बहुत ही सस्ता कॉम्बिनेशन और बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन बताने जा रहा हूँ, जो कि आपको बहुत अच्छा बेनिफिट दे के जाएगा। तो दोस्तों, आप इस कॉम्बिनेशन को हो सकता है यूज भी किया हो कुछ लोगों ने, तो अगर नहीं किया तो आप एक बार ज़रूर यूज करके देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम बात करते हैं अपने एक ऐसे टेक्निकल के बारे में जो कि आपका जाना माना हुआ टेक्निकल है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं अपना एक लांसर गोल्ड, जो कि यूपीएल कंपनी का आता है। लांसर गोल्ड के बारे में बात करेंगे तो इसके अंदर टेक्निकल की बात कर लेते हैं। टेक्निकल इसमें एसीफेट पचास percent plus imidacloprid one point eight percent में एस पी फॉर्म में होता है। तो दोस्तों, इसकी बात करेंगे लांसर गोल्ड में जो एक्टिविटी है, मतलब बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन बनाया गया है एसीफेट प्लस इमीडिया का, जो कि एक अपना कॉन्टैक्ट और सिस्टमेटिक दोनों एक्शन इसके अंदर होती हैं। तो दोस्तों, इसके रिज़ल्ट भी बहुत अच्छे देखने के लिए मिलते हैं। ठीक है दोस्तों, तो बात करते हैं कि अगर आपका जो धान निकल आया, धान मान लीजिए आपका कम से कम खेत के अंदर 10 परसेंट आपकी बाली निकल आनी चाहिए, तभी आप स्प्रे लगाएँ तो आपको ज़्यादा अच्छा बेनिफिट देखने को मिलेगा। या फिर आप स्टार्टिंग में भी कर सकते हैं, पाँच परसेंट निकल आए तब भी आप कर सकते हैं, लेकिन आपको फिर एक बार डबल करनी पड़ेगी। तो आप अगर दस परसेंट बाली निकल आती है तब आप करेंगे तो आपको सिंगल ही स्प्रे में काम हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो उसके बाद में बात करते हैं कि एसीफेट के बारे में, एसीफेट क्या है। ठीक है, दोनों टेक्निकल के बारे में बात कर लेते हैं। एसीफेट एक ऑर्गेनोफॉस्फेट के ग्रुप का एक टेक्निक इंसेक्टिसाइड है, जो कि एक बहुत ही अच्छा इंसेक्टिसाइड है। इसकी बात करेंगे तो एसीफेट एक अपना कीट के नर्वस सिस्टम को डैमेज कर उसे पैरालिसिस कर देता है, जिससे कि जो अपने इंसेक्ट जितने भी पेस्ट होते हैं वो सब ख़त्म हो जाते हैं। ठीक है, तो उसकी रिज़ल्ट आपको बहुत अच्छे देखने को मिलेंगे। दूसरा बात करेंगे इमिडाक्लोपिड की। इमिडाक्लोपिड नियोनिकोटिनोइड्स ग्रुप का एक इंसेक्टिसाइड है, जो कि एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन बनाया गया है। ये एक सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड है और इसका बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है, क्योंकि ये एक सिस्टमेटिक होने के साथ में ये इंसेक्ट को बहुत जल्दी कंट्रोल कर लेता है, यानी मतलब उनके नर्वस सिस्टम को ये भी सेम अपने एसीफेट की तरह काम करता है, उसके नर्वस सिस्टम को डैमेज कर उसे पैरालिसिस कर देता है और वो भूख की वजह से वो ख़त्म हो जाता है। तो दोस्तों ये बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। लांसर गोल्ड में सक्रिय तत्व पानी मतलब घुलने पाउडर फॉर्म में होता है, ये घुलने में बहुत आसानी से घुल जाता है। दूसरा बात करेंगे, ये अपने प्लांट में जगह अगर आप स्प्रे करते हो तो ये जड़ों तक कंट्रोल करता है। ये अगर जड़ तक कोई भी कीट होगा तो उसे भी आसानी से कंट्रोल कर लेगा, क्योंकि ये एक सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड होने के साथ साथ में ये बहुत अच्छा रिजल्ट देके जाता है। ये सिस्टम में जाके प्लांट के अंदर पूरे प्लांट में दवा उसके कोशिकाओं में फैल जाती है, जिससे कि जैसे ही कीट इसके लिए चबाएगा या इसकी पत्तियों को खाएगा, वैसे ही वो डैमेज उसके लीवर पे अटैक बोलेगा और उसका लीवर डैमेज होने के बाद में वो ख़त्म हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। ठीक है, उसके बाद में बात करेंगे इसके डोज के बारे में, और इसी के साथ में अगर आप कोई डालना चाहते हैं कि हमारी जो धान की फसल है उसमें चमक अच्छी आए, दाना हमारा एकदम शानदार दिखाई दे, तो उसके लिए आप प्रोपिकोनाजोल इसके साथ में कॉम्बिनेशन मिक्स करके डाल सकते हो। इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि प्रोपिकोनाजोल भी एक, एक ट्राइजोल ग्रुप का फंजीसाइड है जो कि बहुत अच्छे रिस्पॉन्स देखने को मिलते हैं। ठीक है दोस्तों, तो प्रोपिकोनाजोल भी कई अपनी ऐसे फंगस को अटैक करने से रोकता है और काफ़ी अच्छे रिजल्ट इसके देखने को मिलेंगे, जो कि आपको टिल्ट नाम से सिजेंटा कंपनी का भी मिल जाएगा। ये एक प्रिवेंटिव एंड क्यूरेटिव दोनों एक्शन होती हैं, यानी मतलब रोग आने से पहले भी काम करेगा, रोग आने के बाद भी काम करेगा। तो इसके बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। इसके अगर आपके प्लांट के अंदर Seeth blight की प्रॉब्लम होगी तो उसे भी कंट्रोल करे, करेगा। ठीक है, लीफ स्पॉट वगैरह होगा उसे भी कंट्रोल कर लेगा। तो इसके साथ में अगर आप कॉम्बिनेशन मिक्स करके डालेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो दोस्तों कॉम्बिनेशन आप समझ ही गए, इसके डोज के बारे में बात करेंगे, लेकिन डोज को बताने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि प्रोपिकोनाजोल अगर आप साथ में लगाते हैं तो दोस्तों इसके रिज़ल्ट आपको ज़्यादा बेटर देखने को मिलेंगे। दूसरा बात करेंगे दोस्तों, मैं प्रोपिकोनाजोल की वीडियो आपको एक स्पेशली बना के दूंगा, क्योंकि उसके बारे में अगर बात की जाए बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं।
जो कि एक अपना जड़ तक काम करता है। प्रोपिकोनाजोल के रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त देखने को मिलते हैं। ठीक है दोस्तों, अब दोनों की बात कर लेते हैं। आपको स्प्रे करनी है तो जब आपका धान 10 से 15 परसेंट या 5 परसेंट तक निकल आए तब आप स्प्रे इसकी लगा सकते हो। इसकी बात करेंगे तो आप डोज की बात कर लेते हैं तो लांसर गोल्ड की 300 से 400 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ले सकते हो। और अगर उसी के साथ में प्रोपिकोनाजोल ले रहे हो तो प्रोपिकोनाजोल भी 250 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से ले सकते हो। दोनों का कॉम्बिनेशन मिक्स करके आप स्प्रे लगा दीजिएगा, आपको रिजल्ट बहुत अच्छे मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा आपको कैसी लगी। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर नए वीडियो नए टॉपिक के साथ में।